हेलो दोस्तों, जय जगन्नाथ। जी हाँ दोस्तों, विंटर सीजन आने वाला है, फूलों का सीजन आने वाला है, तो तैयार हो जाइए और अपने गार्डन को फूलों से भर दीजिए। विंटर हो और गार्डन में गुलदावदी ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता। और मैं आपको बताऊंगी आप कैसे गुलदावदी में सैकड़ों फूल पाएंगे। तो फिर चलिए मेरे साथ एक हसीन सफ़र में chrysanthemum सैपलिंग से फ्लावरिंग तक। अगर आप मेरे साथ चलेंगे सफ़र के अंत तक, देखिएगा आपके chrysanthemum पौधे फूल से भर गए होंगे और आपका गार्डन किसी स्वर्ग से कम नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार, मैं हूँ चुमकी, आप सबको स्वागत करती हूँ मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Beautiful Garden of Chumki. ये मेरा chrysanthemum का सेकंड वाला ब्लॉग है दोस्तों। फर्स्ट वाला ब्लॉग में मैंने फर्स्ट रिपोर्टिंग किया था chrysanthemum सैपलिंग का। मेरे सारे सैपलिंग्स को मैंने चाय का जो मिट्टी का कप होता है उसमें लगाया था। वो बहुत छोटे-छोटे थे, लेकिन अभी वो थोड़े बड़े-बड़े हो गए हैं, हेल्दी हो गए हैं, तो उनको मैं आज सेकंड रिपोर्टिंग करूंगी। और ये मेरा मिट्टी है, देखिए ये पॉटिंग मिक्स मैंने पहले से तैयार करके रखा है। उसमें मैंने मिलाया है 50% garden soil, 30% vermi compost, 18% river sand और बाकी 2% में मैंने दिया है नीम खली, horn meal, single super phosphate और थोड़ा सा पोटास। आज मैं जितने सारे मेरे chrysanthemum है सबका रिपोर्टिंग कर दूंगी सेकेंड बार। और फर्स्ट बार मैंने छोटे-छोटे चाय के कप में लगाया था, आज मैं उसको 5 इंच पॉट में रिपोर्टिंग करूंगी। तो मैं पूरा प्रोसेस बताऊंगी आपको कैसे रिपोर्टिंग करेंगे आप। तो होल के ऊपर छिलका दे दीजिए पहले, उसके बाद पॉटिंग मिक्स पॉट के अंदर दीजिए। पॉटिंग मिक्स देने के बाद अच्छे से दीजिए पॉटिंग मिक्स। ये मेरा पॉटिंग मिक्स दे दिया मैंने। फिर आप पौधा ले लीजिए अपना जो रिपोर्टिंग करेंगे। जब मैं रिपोर्टिंग करूंगी तो मैं अब उसका पहला पिंचिंग भी कर दूंगी। पिंचिंग तो chrysanthemum में बहुत ही ज़रूरी है। आप जितना पिंचिंग करेंगे आपका ब्रांचेस उतना होगा और फ्लावर आपके प्लांट में उतना खिलेगा। तो फिर अच्छे से उसको निकालिए, ज़्यादा ज़ोर से उसको मत खींचिए, नहीं तो उसका रूट डैमेज हो जाएगा। फिर लाके आप उसको आराम से इधर रख दीजिए। उसके बाद फिर से उसके ऊपर आप पॉटिंग मिक्स डाल दीजिए। chrysanthemum को थोड़ा ज़्यादा ही ध्यान देना पड़ता है। आप उसका जितना केयर लेंगे आपके पौधे में उतना फूल आएगा। और मैं ये सीरीज में आपको जैसे जैसे बताते जाऊंगी, आप भी अगर अपना जितना सारा गुलदावदी का प्लांट्स है सबको वैसे ही रिपोर्टिंग करेंगे, उसमें वैसे ही fertilizer देंगे, तो फिर देखिएगा आपके प्लांट में कितने सारे फूल आएंगे। तो अभी fertilizer की बारी है। इसमें आप मिट्टी डालने के बाद उसमें जो fertilizer मैं दे रही हूँ उसमें है horn meal half tablespoon, blood meal half tablespoon, bone meal 1/4 tablespoon, seaweed 1/4 tablespoon, नीम खली हाफ टेबल स्पून और single super phosphate half, half tablespoon. तो सबको मैंने अच्छे से दे दिया है।
आप जितना इसका केयर लेंगे, जितना अच्छे से फीडिंग देंगे, जितना ज़्यादा पिंचिंग करेंगे, आप आपके पौधे में उतना ही ज़्यादा फूल पाएंगे। तो इसीलिए इसको थोड़ा ज़्यादा केयर कीजिए, देखिएगा आपका गार्डन कैसे गुलदावदी से भर जाएगा। fertilizer देने के बाद अभी पानी देने की बारी है। ये जो पानी है ये प्लेन पानी नहीं है, मैं पहले से ही आपको बता चुकी हूँ। मैं रिपोर्टिंग के बाद कभी भी प्लेन पानी नहीं देती हूँ। तो ये जो पानी है इसमें मैंने मिलाया है पर लीटर के हिसाब से टू ग्राम फंगिसाइड्स, कोई भी ले जी ले लीजिए, साफ बेविस्टिन कोई भी ले लीजिए, one gram Epsom salt, one gram humic acid और zero point five M L hydrogen peroxide. तो ये जो पानी है उसको अच्छे से मैं दे दूँगी। पहले से बोल रही हूँ, आज मैंने अपना जो जितना सारा गुलदावदी का प्लांट है सबका पहली बार पिंचिंग भी की है। पिंचिंग में कुछ नहीं करना है, आपको थोड़ा सा ऊपर से उसको तोड़ देना है, तो उधर से नया नया ब्रांच निकलेगा। अभी प्लांट्स छोटे छोटे हैं तो फिर उसमें ज़्यादा पानी मत दीजिए, हिसाब से पानी दीजिए। मैंने मेरे सारे जितने सारे प्लांट्स हैं सबको सब में मैंने हंड्रेड एम एल करके पानी दे दिया है। तो फिर आप अपने chrysanthemum में ज़्यादा पानी मत दीजिए, जब वो ड्राई हो जाएगा ऊपर का सरफेस तब उसमें पानी दे दीजिए। तो फिर मेरा सारा रिपोर्टिंग ख़त्म हो गया। रिपोर्टिंग ख़त्म होने के बाद मैं क्या करूँगी, अपने सारे जितने सारे प्लांट्स हैं सबको तीन दिन के लिए सेमी शेडेड एरिया में रख दूँगी और उसके बाद मैं उनको धूप में रखूँगी। chrysanthemum में ढेर सारा फूल पाने के लिए उनको खूब ध्यान देना पड़ता है, फीडिंग देना पड़ता है, पिंचिंग करना पड़ता है। पिंचिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। तो पिंचिंग का और कुछ थोड़े थोड़े टिप्स ट्रिक्स जिसके जिससे कि आप अपने chrysanthemum में बहुत सारा फूल पा सकते हैं, वो मैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में बताऊंगी। वो वाला ब्लॉग आप ज़रूर देखिएगा और अपने प्लांट्स में ऐसे ही फूल पाइएगा। ये मेरे लास्ट ईयर का chrysanthemum का फ्लावर है, देखिए कितना सारा फूल खिला है। तो ये मेरा सारा कंप्लीट हो गया रिपोर्टिंग। ठीक है दोस्तों, आज का ब्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 उसको लाइक कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और राइट साइड में जो बेल का आइकन है उसको ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि जब भी कोई मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। ये सारे मेरे गुलदावदी, मैंने इतने सारे गुलदावदी लगाए हैं क्योंकि मेरा गार्डन थोड़ा बड़ा है और ये फूल मुझे बहुत ही पसंद है। मिलते हैं नए ब्लॉग में नए प्लांट के साथ, नए नए इन्फॉर्मेशन के साथ। Bye bye.